श्री RADHE, जय श्री कृष्णा, श्री राधावल्लभो जयति, श्री हित हरिवंश जयति। बहुत अधिक विलासिता के मध्य में व्यक्ति अभिमान वश जब सामने प्रभु को नहीं देखता तो उसका पतन निश्चित हो जाता है। जब आपके पास ऐश्वर्य आता है तो मान स्वतः ही आ जाता है और व्यक्ति उस मान के चलते सामने वाले को कुछ नहीं समझता। महिमा उस व्यक्ति की होती है जो दीनता में रहता है, जो दूसरे के प्रति संभाव रखता है, मैत्री भाव रखता है। फूलों का बहुत महत्व है। हमारे जीवन की शुरुआत से अंत तक फूलों का प्रयोग होता है। चाहे घर में कोई पूजा हो तो फूलों का इस्तेमाल होता है। चाहे किसी को सम्मानित करना हो, किसी को कुछ खास बात कहनी हो, किसी का जन्मदिवस हो या अंत समय किसी व्यक्ति को विदाई देनी हो, हर जगह हम पुष्प ही देते हैं, क्योंकि पुष्प स्वयं अपनी सुंदरता का उपभोग नहीं करता। वह अपनी सुंदरता से औरों के जीवन को खुशनुमा बनाता है। ठीक उसी तरह संत हमें वेस्ट से बेस्ट बनाते हैं और संसार हमें बेस्ट से वेस्ट बना देता है। ईश्वर अपना सुख देकर दूसरों के दुखों को दूर करता है, अपितु जीव दूसरों के दुख को देखकर खुद खुश होता है। वह आगे बढ़ने के लिए किसी को भी नीचे करने में पीछे नहीं हटता। प्रकृति में सभी चीजें सूरज तक पहुंचने के लिए खुद ऊपर उठती है, किसी को नीचे नहीं धकेलता। व्यक्ति अपना सुख ढूंढ रहा है एसिड में से, क्योंकि संसार की सभी वस्तुएं ज्वलन करने वाली है। सिर्फ प्रभु नाम ही शीतल है, अमृत के समान है। समुद्र मंथन भी तभी हुआ था जब इंद्र को अपने ऐश्वर्य का अभिमान हो गया था। अभिमान हमें गर्त में ले जाता है। तब भगवान शिव, जिन्हें कल्याण और शक्ति का प्रतीक कहा जाता है, उन्होंने हलाहल विष को अपने कंठ में धारण किया था, क्योंकि उनके हृदय में भगवान राम थे। भगवान शिव ही कंट्रोलिंग पावर का प्रतीक है। एक कछुआ जब भोजन करना होता है तभी अपने कवच से बाहर आता है और अपने बाकी समय में अपने को समेटे रहता है। व्यक्ति को भी जिस चीज को प्राप्त करना हो या जिस चीज की उसको आवश्यकता हो तभी अपनी इंद्रियों का प्रयोग करना चाहिए। बाकी समय अपनी इंद्रियों को समेटे रखना चाहिए ताकि सारी शक्ति इंटैक्ट रहे और सही समय आने पर उसका प्रयोग हो सके। हमेशा मनुष्य को जैसे कछुआ खुद को समेटे हुए बैठता है, वैसे ही एक आदर्श मनुष्य या एक आध्यात्मिक मार्ग पर चलने वाले मनुष्य को भी बैठते समय इन्हीं बातों का ध्यान रखना चाहिए। इंद्रियों को अपने वश में रखना चाहिए, खुद को इंद्रियों के वश में न होने दे। RADHE RADHE.